हेलो गाइस, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे फिर से स्वागत है। तो अभी हम बात करने वाले हैं Tata Steel के बारे में। तो देखिए, इसके जो रिजल्ट आए हैं उसका पूरा एक हम कंप्लीट एनालिसिस करने वाले हैं। साथ ही हम आपको ये भी बताएंगे कि ये जो रिजल्ट हैं वो कैसे आए हैं, और देखिए कल जो इसके शेयर पे इफेक्ट पड़ने वाला है इसके रिजल्ट से वो कैसा रहने वाला है। तो ये सारा कुछ हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आपको आने वाली नोटिफिकेशंस के बारे में भी पता लगता रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, इसके जो रिजल्ट हैं वो बहुत ही दमदार आए हैं। और अगर हम देखिए इसके आज के ट्रेडिंग सेशन की बात करते हैं तो जो इसका आज का हाई बना था वो शेयर ने तेरह सौ चौबीस रुपये के आसपास का हाई बनाया था, जबकि जो इसका लो था वो बारह सौ अट्ठासी रुपये के आसपास था। शेयर भी लगभग लगभग एक रुपये के आसपास पॉजिटिव बंद हुआ है, जबकि लास्ट कुछ ट्रेडिंग सेशंस की बात करें तो उस टाइम पे इसमें गिरावट भी देखने को मिली थी। और अगर हम इसके रिजल्ट्स की बात करते हैं तो देखिए, जैसे आपको इस स्क्रीन पे देख पा रहा है कि जब क्वार्टर टू के जो रिजल्ट हैं, जो उसमें रिवेन्यूज़ में जो ग्रोथ हुई है वो लगभग लगभग साठ हज़ार दो सौ बयासी करोड़ रुपीज़ के आसपास रिवेन्यू पहुंचे हैं। और पैट की बात करते हैं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, तो बारह सौ बारह हज़ार पाँच सौ अड़तालीस करोड़ रुपीज़ के आसपास रहा। तो देखिए, इसकी जो जुलाई सितंबर वाले जो क्वार्टर के जो रिजल्ट हैं वो बहुत ही अच्छे रिजल्ट आए हैं। तो जो इस साल जो क्वार्टर में जो अर्निंग रही इस साल और इस क्वार्टर की जो अर्निंग्स रही हैं टोटल मिलाकर के बारह हज़ार पाँच सौ अड़तालीस करोड़ रुपीज़ के आसपास रही है, जिसमें बहुत ही भयंकर एक बढ़ोतरी देखी गई है। अगर हम लास्ट ईयर की बात करते हैं सेम क्वार्टर की, तो उसमें पंद्रह सौ छियालीस करोड़ रुपीज़ के आसपास रही। तो देखिए, इसके अंदर जो इसके फाइनेंशियल रिजल्ट्स में जो बढ़ोतरी हुई है, पैट में जो बढ़ोतरी है वो बहुत ही भयंकर बढ़ोतरी हुई है। और जो इसके पीछे का कारण है वो ये कि देखिए, पिछले कुछ टाइम से अगर आपने देखा है तो जो स्टील की जितनी भी कंपनीज़ हैं, क्योंकि कमोडिटीज़ के प्राइस हैं जो उनमें बहुत ही तगड़ा हाइक हुआ है, तो इसी वजह से पूरा का पूरा जो स्टील सेक्टर है उसके जो रिजल्ट हैं वो दमदार दमदार आने लग रहे हैं, और उसी की वजह से जो इसका पैट है वो बहुत ही अच्छा निकल करके आया है। अगर हम प्रीसीडिंग क्वार्टर की बात करते हैं तो देखिए उसमें जो इसका जो पैट है वो लगभग लगभग आठ हज़ार नौ सौ सात करोड़ रुपीज़ के आसपास खड़ा है। तो देखिए, ये स्टील सेक्टर का सबसे बड़ा और सबसे दमदार कंपनी है और इसकी जो रिजल्ट है वो भी बहुत ही भयंकर और दमदार आए हैं। अगर हम कंसोलिडेटेड रिवेन्यूज़ की बात करते हैं तो देखिए कंसोलिडेटेड रिवेन्यूज़ में जो बढ़ोतरी है वो लगभग साठ हज़ार दो सौ बयासी करोड़ रुपीज़ के आसपास इसके कंसोलिडेटेड रिवेन्यू में ग्रोथ देखी गई है। जबकि अगर हम लास्ट ईयर की बात करते हैं तो लास्ट ईयर में ये जो कंसोलिडेटेड रेवेन्यू था सैंतीस हज़ार एक सौ चौवन करोड़ रुपीज़ के आसपास थे। तो देखिए ऑलमोस्ट यहाँ से जो रेवेन्यू है कंपनी का वो डबल होता दिखाई दिया है लास्ट ईयर से। तो उससे कंपनी की पूरी ग्रोथ दिखती है, कंपनी ने कितना प्रदर्शन किया है, कैसा प्रदर्शन किया है, ये सारा कुछ इसी से अनुमान लगाया जा सकता है। और अगर हम पहले वाले क्वार्टर की बात करते तो वहाँ पे जो रिवेन्यू था कंपनी का तिरपन हज़ार तीन सौ बहत्तर था, जो कि साठ हज़ार दो सौ बयासी करोड़ रुपीस हो चुका है, बढ़ चुका है वहाँ से। तो देखिए कंपनी में क्वार्टर ऑन क्वार्टर जो रेवेन्यू है उसमें भी बहुत ही अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है और जो कंपनी के जो फाइनेंशियल्स हैं वहाँ पर भी बहुत ही अच्छी खासी बढ़ोतरी आपको देखने को मिली है। देखिए अगर हम इसके डोमेस्टिक डिमांड की बात करते हैं और ओवरसीज़ बिजनेस की बात करते हैं तो वहाँ पे देखिए जो परफॉर्मेंस रही थी वो बहुत ही बेकार रही थी, लेकिन उसके अगेंस्ट इस वाले क्वार्टर में जो कंपनी ने परफॉर्मेंस दी है वो बहुत ही दमदार दी है, जबकि जो डोमेस्टिक डिमांड थी उसमें जो काफ़ी कमी देखने को मिली थी, उसके अगेंस्ट जो कंपनी ने ग्रोथ की है वो बहुत ही अच्छी की है। और इस शेयर की परफॉर्मेंस के कारण ही इस शेयर का अगर हम रिटर्न की बात करते हैं तो एक साल में, पिछले एक साल में इसने लगभग लगभग 175 परसेंट के आसपास, जी हाँ 175 परसेंट के आसपास बहुत ही भयंकर रिटर्न भी दिए हैं। और देखिए आने वाले टाइम में ये शेयर आपको 1500 से 2000 रुपए के लेवल्स पे भी जाता दिखाई देगा। और कल की अगर हम बात करते हैं तो देखिए कल भी इसमें बहुत ही तगड़ा एक स्पाइक आने वाला है और बहुत तगड़ा बूम भी आपको आता दिखाई देगा। इवन तो जो हमारा group है, group में भी हमने ये शेयर दिया था और वहाँ से देखिए लोगों को जिन्होंने बाय किया उनको अच्छा खासा profit भी निकल करके आएगा। और कल देखिए, कल इसमें एक बहुत अच्छा एक बाउंस देखने को मिलेगा आपको। अगर हम last to last trading session की बात करते हैं तो देखिए जब स्टील के दाम गिरे थे तो वहाँ पे Tata Steel का जो प्राइस था वो लगभग 1280 के आसपास चला गया था और वहाँ से मैंने बाइंग लेवल के लिए बोला था कि यहाँ से आप इसको बाय करके चलिए। इवन तो आज भी मैंने बाइंग लेवल के लिए बोला था। और देखिए आज शेयर जो तेरह सौ बीस रुपये के आसपास हाई बना करके तेरह सौ रुपये पे खड़ा है। और देखिए आज जो रिजल्ट आए वो भी बहुत ही एकदम से बहुत ही भयंकर रिजल्ट आए। तो कल भी आपको इसके अंदर बहुत ही अच्छा स्पाइक देखने को मिलेगा। और इसमें किस लेवल्स पे बाइंग करनी है, नए लेवल क्या रहेंगे, ये सारा कुछ हम आपको बताएंगे। हाँ, आप हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखिए और सारा कुछ हम इस शेयर के बारे में बताएंगे कहाँ तक ये जा सकता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।